अगर आपके दिमाग में भी हर वक्त थॉट्स आते रहते हैं, आप हर टाइम कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं, तो आप भी हो सकते हैं Overthinking का शिकार। ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। केवल पाँच से सात मिनट देके आप इस प्रॉब्लम को समझ सकते हैं और उसके सॉल्यूशन भी पा जाएंगे। तो Overthinking आज के टाइम में ऐसी बीमारी है जो कोई बीमारी ना होते हुए भी बहुत बड़ी बीमारी है। आखिर Overthinking में होता क्या है? इसमें व्यक्ति के मन में लगातार विचार आते हैं, विचार की एक श्रृंखला बन जाती है, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, और इस तरीके से लोगों में पाया जाता है कि वो कहते हैं हमारे दिमाग में विचार चलते ही रहते हैं, हम सोएं, जागें, उठें, कुछ भी करें, हमारे दिमाग में विचार चलते रहते हैं। मतलब जो दिमाग है वो इस तरीके से बन जाता है, कक्षा का एक शैतान बच्चा जिसे मार लो, पीट लो, समझा लो, जो चुप ही नहीं होता। इसी तरीके से हमारा मन, हमारा दिमाग चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है, जिसे Overthinking कहते हैं। तो Overthinking अगर कंट्रोल नहीं की गई, ये एक एडिक्शन की तरह बन जाती है जो आगे चल के डिप्रेशन भी बन सकती है। और Overthinking का एडिक्शन, Overthinking का जो एडिक्शन है वो अल्कोहल के एडिक्शन से भी बहुत ज़्यादा खतरनाक एडिक्शन है। तो अगर आपको पता है कि आप Overthinking करते हैं, उसके बाद भी आप इससे निकल नहीं पाते हैं, सो यहाँ पे मैं आपको फोर बेसिक जो प्रॉब्लम देखी जाती हैं वो बताऊंगी और साथ में आपको बहुत ही सिंपल सॉल्यूशन बताऊंगी किस तरीके से आप अभी से Overthinking अगर करते हैं या आपके आसपास कोई कर रहा है तो उसे कंट्रोल कर सकते हैं, रोक सकते हैं। Overthinking से होने वाले अगर नुकसान की बात करें जिसे आप लोग अपने रियल लाइफ में रिलेट कर पाएंगे, तो नंबर वन है कि नींद ना आना। एक अच्छी नींद ना आना या देर तक नींद ना आना, आप जब सोने जाते हैं तो भी आपका जो Overthinking का दिमाग का सर्किट है वो चलता रहेगा और ये आपने नोटिस भी किया होगा। दूसरा है मेमोरी वीक होना, यानी स्मरण शक्ति जो है आपकी कमज़ोर होना। आजकल पाया जाता है कि बच्चे छोटी-छोटी चीज़ों को याद नहीं रख पाते हैं, तो इसमें हो सकता है स्टूडेंट की गलती ना हो बल्कि गलती हो Overthinking की, कोई उस पर ध्यान नहीं देता, बल्कि बच्चे को ये बोला जाता है कि उसे वो याद नहीं रख पा रहा है। या बड़े युवाओं में देखा जाता है छोटी-छोटी चीज़ों को भूल जाते हैं। अगर आप कंपैरिजन करेंगे हमारी पिछली जनरेशन से, उन्हें कितनी चीज़ें कितनी डिटेल में मुंह जवानी याद रहती थी। अगर हम फ़ोन नंबर की बात करें तो लोगों को पच्चीस, तीस, चालीस फ़ोन नंबर याद होते थे। अगर हम आज बोले तो आपको पाँच मोबाइल नंबर भी याद नहीं होंगे, आप बस सेव कर लेते हो क्योंकि आप याद नहीं कर सकते। मेमोरी शक्ति जो है, मेमोरी है वो कमज़ोर होती जा रही है, ये इसका रियल लाइफ एग्जाम्पल है आपका। इसके अलावा है कि लाइफ में एक होल नज़र आना, हर वक्त ऐसा फील होना कि लाइफ में कुछ कमी है, समथिंग मिसिंग, ऐसा फील होना ये Overthinking की वजह से होता है, क्योंकि माइंड में लगातार नेगेटिव थॉट्स आते हैं जो एक होल क्रिएट कर देते हैं अनफुलफिलमेंट का। पॉइंट नंबर फोर है मेंटल और इमोशनल हेल्थ। अगर युवा है, स्टूडेंट है, चाइल्ड हैं तो उनके मेंटल और इमोशनल जो ग्रोथ होती है उस पर असर पड़ता है और हेल्थ पे भी असर पड़ता है। तो ये मेजर प्रॉब्लम है जो आज की हमारी जनरेशन है उसमें बहुत सारे लोगों के साथ हो रहा है। लोग लगातार Overthinking के शिकार हो रहे हैं लेकिन कोई इस चीज़ पे ध्यान दे ही नहीं रहा है। अब इसके सॉल्यूशन की बात करते हैं। सो solution क्या है, मैं यहाँ पे आपको बहुत ही सिंपल सॉल्यूशन, थ्री सॉल्यूशन देने वाली हूँ, जहाँ पे स्टार्टिंग सॉल्यूशन वन, सॉल्यूशन टू ऐसे सॉल्यूशन है जिसका आपको रिजल्ट सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट मिलेगा या फिर वो सॉल्यूशन आपको थोड़ा देर में काम करेगा, लेकिन सॉल्यूशन नंबर थ्री जो है वो आपको इंस्टेंट काम करेगा, बहुत पावरफुल है। सॉल्यूशन नंबर थ्री मैंने खुद यूज किया है। सो बात करते हैं सॉल्यूशन नंबर वन की। सॉल्यूशन नंबर वन है start talking and share your thoughts. किसी से बात करो, अपने दिमाग को कचरा बनाने से अच्छा, उसे उसमें गार्बेज कलेक्ट करने से अच्छा आपको किसी से बात करनी चाहिए। You have to talk someone. But इसका ड्रॉबैक एक ये है कि अगर आप लगातार Overthinking करते हैं तो हर वक्त आप किसी से बात नहीं कर सकते, हर वक्त अपने सारे थॉट्स को किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, हर किसी पे ट्रस्ट नहीं कर सकते। सो ये इसका ड्रॉबैक है, बट आप जितना शेयर कर सकते हैं उतना करना चाहिए। सॉल्यूशन नंबर टू है मेडिटेशन। मेडिटेशन करने पे भी पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है, लोग आपको ये सॉल्यूशन देंगे, लेकिन अभी मैं सॉल्यूशन थ्री की बात करूंगी, इंस्टेंट रिजल्ट की। मेडिटेशन का रिजल्ट जो आपको मिलता है थोड़ा लॉन्ग टाइम पे मिलता है। लोग कहेंगे हमने आज मेडिटेशन किया, आज दिमाग अच्छा रहा, अगले दिन फिर से वही शुरू। तो भाई खाना आज खाया तो पूरी लाइफ खाना नहीं चलेगा ना, आपको रोज खाना खाना पड़ता है, इसीलिए तरीके से रोज मेडिटेशन करना पड़ता है। म्यूजिक सुन सकते हैं। तो ये हो गई टेम्परेरी सॉल्यूशन, या फिर कह सकते हैं जिनका लॉन्ग टाइम में असर मिलता है या आप बोल सकते हो रिजल्ट मिलता है। सॉल्यूशन नंबर थ्री की बात करूं जिसको इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा, इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए, this is start writing. Start writing बहुत ही पावरफुल है। आपको करना क्या है, जैसे ही आपके दिमाग में बहुत सारे लगातार थॉट्स आने लगे, पॉजिटिव नेगेटिव कैसे भी थॉट्स आए, आपको अपने पास में एक पेपर रखना है, एक पेन रखना है, और जैसे ही आपके दिमाग में थॉट्स आना शुरू हो आपको उनको लिखना शुरू कर देना है। जैसा थॉट आ रहा है, अच्छा बुरा गाली कुछ भी आ रहा है, आपको सब कुछ ऑन द स्पॉट पेपर पे लिखना है, ठीक है। अच्छा बुरा जैसा भी है लिखते जाओ लिखते जाओ। आप दो से तीन मिनट में, एक से दो मिनट में आप देखोगे जो आपके थॉट्स है वो एकदम से रुक गए, क्योंकि हमारा दिमाग मेहनत नहीं करना चाहता। जैसे ही आप पेपर पे लिखने लगोगे आपके हाथ से प्रेशर जनरेट होगा और दिमाग को ये सिग्नल जाएगा कि अब आप लिख रहे हो, आप थक रहे हो, तो वो थॉट्स जनरेट करना स्टॉप कर देगा। और ये तुरंत काम करता है। आप साइड में रख दोगे, दस मिनट बाद पंद्रह मिनट बाद फिर से थॉट्स आने शुरू होंगे, फिर से आपको लिखना शुरू कर देना है। इस प्रैक्टिस को करने से आपका जो थॉट बहुत ज़्यादा आने का, Overthinking करने का जो तरीका है वो रुक जाएगा, Overthinking करना रुक जाएगा और स्टॉप हो जाएगा। इस चीज़ को आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हो, अगर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है तो भी आप क्या करें कि आपको पेपर रखना है, पेन लेना है, और अगर आपको किसी पर्सन पे, किसी पे भी बहुत गुस्सा आ रहा है तो आपको उस वहाँ पे लिख देना है।
जो भी थॉट्स आ रहे हैं वो सारे लिख देने हैं और बाद में आपको उस पेपर को फाड़ के फेंक देना है। अगर आपके दिमाग में बहुत नेगेटिव थॉट आ रहे हैं तो नेगेटिव थॉट जो लिखे उसको बाद में फाड़ के डस्टबिन में फेंक दें। और अगर पॉजिटिव थॉट आ रहे हैं, आपको कुछ आइडियाज़ आ रहे हैं तो उनको लिख के रख लें फॉर फ्यूचर कंसर्न के लिए, तो आपके दिमाग में वो सारा कलेक्शन नहीं होगा। और ये बहुत पावरफुल है, बहुत अच्छे से काम करता है, इंस्टेंट रिजल्ट मिलता है। आप इसको दिन में दो तीन बार प्रैक्टिस करें, जब भी हो तब भी प्रैक्टिस करें, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।